बोलिए लक्ष्मी गणेश भगवान की जय। आज का राशिफल, आज का राशिफल यानी कि पंद्रह ग्यारह दो हज़ार उन्नीस का दिन आप सभी के लिए कैसा रहने वाला है, आज के इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूं। गुड मॉर्निंग इंडिया, नमस्कार, सलाम, सुप्रभात, कसे काय केरो आले, कैसन बानी, कैसे हैं आप लोग, केना छी यहाँ सब, how are you. उम्मीद करता हूं कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे, मज़े में होंगे, स्वस्थ होंगे, दुरुस्त होंगे और आपका समय जो है बहुत मज़ेदार तरीके से कट रहा होगा। आइए आज के इस वीडियो में मैं आपको बताता हूं आज का राशिफल, आज का सद्विचार जो बदल दे आपकी जिंदगी। Thought of the day will change your life. बिना सेहत के जीवन जीवन नहीं है, बिना सेहत के जीवन जीवन नहीं है। बस पीड़ा की एक स्थिति है, मौत की बस एक छवि है। इसलिए अपने सेहत का ध्यान रखें, क्योंकि सेहत का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। अगर आपकी सेहत है तो आप हैं, सेहत ठीक नहीं है तो आप नहीं हैं। तो मित्रों, यही था आज का सद्विचार, जिससे आपको सीख ये मिला कि अपने स्वास्थ्य का निश्चित रूप से ध्यान रखें और अपने आप को स्वस्थ रखने का प्रयास करें। आज का पंचांग, आज का पंचांग यानी कि 15 नवंबर 2019। मित्रों, आज तिथि जो है वो तृतीया है, नक्षत्र मार्ग शीर्षा है, कृष्ण पक्ष है, शिव योग है, शुक्रवार है और सूर्योदय जो होगा वो छः बज के चार मिनट में होगा और चंद्रोदय जो होगा वो सात बज के सत्रह मिनट पीएम में होगा। चंद्र राशि जो है वो वृषभ है और सूर्यास्त चार बज के अंठावन मिनट पीएम में होगा और चंद्रास्त आठ बज के बाईस मिनट एएम में होगा। हेमंत ऋतु है। आज का जो दिन काल है वो दस घंटा तिरपन मिनट का है और ये जो महीना चल रहा है वो माघ यानी कि मार्गशीर्ष चल रहा है। और आज का जो शुभ समय है जिसमें कोई आप अच्छा काम, बढ़िया काम कर सकते हो, वो है ग्यारह बज के नौ मिनट एम से लेकर के ग्यारह बज के तिरपन मिनट एम तक का, जिसमें आप कोई बढ़िया अच्छा काम कर सकते हो। अशुभ समय जो है, दुष्ट मुहूर्त जो है वो है आठ बज के पंद्रह मिनट एम से लेकर के आठ बज के अंठावन मिनट एम तक का और ग्यारह बज के तिरपन मिनट एम से लेकर के बारह बज के छत्तीस मिनट पी एम तक का समय दुष्ट मुहूर्त है। राहुकाल जो है वो है दस बज के नौ मिनट एम से लेकर के ग्यारह बज के इकतीस मिनट एम तक का और दिशाशूल जो है आज वो पश्चिम दिशा की तरफ है, जिस दिशा में आज आपको यात्रा नहीं करनी है। लेकिन अगर बाई चांस कोई इमरजेंसी आ जाती है, कोई ऐसी ज़रूरी स्थिति है कि नहीं जाना ही है, बिना गए काम नहीं होगा, तो उसके लिए कुछ तो उपाय करना होगा। तो आपके लिए उपाय ये है कि जौ अथवा राई थोड़ा सा खा करके घर से बाहर निकलें, आपके लिए अच्छा रहेगा। तो मित्रों, यही थी आज की पंचांग। मेष राशि, मेष। मित्रों, मेष के सामने जो आपको अक्षर दिखाई दे रही है, नाम अक्षर लिखा हुआ है, जैसे कि चू, चे, चो, ला, ली, लू, ले, लो और अ। इनमें से अगर किसी भी अक्षर से, यानी कि किसी भी अक्षर से आपका नाम शुरू होता है तो आपकी राशि मेष हुई। जैसे कि अ अक्षर पर में आपका नाम है अमरेश, अमन। जैसे कि आ, ली अक्षर पर में आपका नाम है लीला, ला अक्षर पर में जैसे कि नाम है आपका लाला। और ऐसे ही आपका चौ अक्षर पर में भी नाम होगा। अब क्या कैसे नाम है मुझे तो उतना नाम याद नहीं, लेकिन आपका क्या नाम है कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। मित्रों, कहने का मतलब यह है कि इनमें से किसी भी अक्षर से आपका नाम शुरू होता है तो आपकी राशि मेष हुई। आपके राशि स्वामी हुए मंगल देवता और आपका जीवन रत्न हुआ मूंगा। मित्रों, अगर आप कोई रत्न, पत्थर, स्टोन, जेम्स, चाहे अपनी भाषा में आप जो भी कहते हो, धारण करना चाहते हो तो आप मूंगा नाम का रत्न धारण कर सकते हो। लेकिन मित्रों, जो हमारे भाई बंधु मूंगा को धारण करने में सक्षम नहीं होंगे, वो लोग मूंगा के बदले में, जीवन रत्न के बदले में जीवन मंत्र का जाप करेंगे। पहले मैं मूंगा के फायदे और नुकसान आपको बता देता हूं। मित्रों, मूंगा रत्न धारण करने से आप में साहस में वृद्धि हो जाएगी, आत्मविश्वास आपका चमत्कारिक रूप से कई गुना बढ़ जाएगा। जो लोग पुलिस में हैं, आर्मी में हैं, डॉक्टर हैं, प्रॉपर्टी का काम करने वाले हैं, हथियार निर्माण करने वाले हैं, सर्जन हैं, कंप्यूटर सॉफ्टवेयर अथवा हार्डवेयर इंजीनियर हैं, इन सभी लोगों को मूंगा धारण करना चाहिए, इनको विशेष लाभ प्राप्त होगा। मित्रों, जैसे कि किसी व्यक्ति को रक्त संबंधी कोई बीमारी है, मिर्गी है, पीलिया है, तो उस व्यक्ति को भी मूंगा धारण करना चाहिए, इससे उनको विशेष लाभ होता है। और विशेष लाभ ही नहीं होता, इस बीमारी को ये दूर करने का क्षमता भी रखता है। मित्रों, लेकिन जो लोग इस रत्न को धारण करने में सक्षम नहीं हैं, उनके लिए उनका जीवन मंत्र है। जीवन मंत्र का भी वो लोग जाप कर सकते हैं। जीवन मंत्र के जाप से भी बहुत चमत्कारिक फायदा होगा। मंत्र है ओम मंग मंगलाय नमः, ओम मंग मंगलाय नमः, इस मंत्र के जाप से अगर आपके परिवार में आपकी माता से अनबन रहती है, आपके पर्सनालिटी को अगर आप बोल्ड करना चाहते हो, आपका मन अगर जल्दी घबरा जाता है, ज़्यादा डर लगता है, अथवा आपके साहस में कमी है, आत्मविश्वास में कमी है, तो इन सभी को ये मंत्र दूर करेगा, आपके जीवन से सभी समस्याओं का ये धीरे धीरे करके अंत करेगा। तो जो लोग रत्न को धारण करने में सक्षम नहीं है वो इस मंत्र का जाप करें। शर्त यह है कि इस मंत्र का जाप वो मंगलवार के दिन से ही प्रारंभ कर सकते हैं और दूसरा शर्त यह है कि इस मंत्र का जाप दैनिक रुद्राक्ष के माला पर में कम से कम 108 बार करना है।
मेष राशि वालों का आज का राशिफल यानी कि 15 नवंबर 2019 दिन शुक्रवार। मित्रों, आपका ऊर्जा स्तर ऊंचा रहेगा। रियल एस्टेट संबंधी निवेश आपको अच्छा खासा मुनाफा देंगे। बच्चे उम्मीदों पर खरे न उतरकर आपको निराश कर सकते हैं। सपनों को साकार करने के लिए उन्हें प्रोत्साहन देने की जरूरत है। किसी दिलचस्प इंसान से मिलने की प्रबल संभावना है। अपनी पेशेवर क्षमताओं को बढ़ाकर आप करियर में नए दरवाजे खोल सकते हैं। अपने क्षेत्र में आपको अपार सफलता मिलने की संभावना है। अपनी सभी क्षमताओं को निखार कर औरों से बेहतर बनने की कोशिश करें। जीवन का आनंद लेने के लिए आपको अपने दोस्तों को भी समय देना चाहिए। अगर आप समाज से कटकर रहेंगे तो आवश्यकता पड़ने पर आपके साथ कोई नहीं होगा। आपको महसूस होगा कि शादी के वक्त किए गए सारे वादे सच्चे हैं। आपका जीवन साथी ही आपका हमदम है। मित्रों, स्वास्थ्य के लिहाज से आज का दिन आपका बढ़िया है। धन संपत्ति के मामले में भी समय अच्छा है। पारिवारिक जीवन आज आपका उतना बढ़िया नहीं रहने वाला है। प्रेम संबंध और वैवाहिक जीवन के मामले में भी समय आज आपका बहुत बढ़िया है। व्यवसाय यानी कि बिजनेस के मामले में समय आपका अच्छा रहने वाला है। आज बिजनेस बढ़िया चलने वाला है। नौकरी करने वाले लोगों के लिए भी आज का दिन बढ़िया रहेगा और जो विद्यार्थी हैं, पढ़ाई लिखाई करते हैं, वो भी आज अच्छा प्रदर्शन कर पाएंगे। अगर आज कोई रिजल्ट आने वाला है तो वो भी अच्छा रहेगा। उपाय आपके लिए यह है कि दुर्गा जी के मंदिर में प्रसाद चढ़ाकर अगर आप गरीबों को बांट देते हैं तो इससे आपकी पारिवारिक जीवन जो है अच्छी रहेगी। तो यही थी मेष राशि वालों की आज की राशिफल।
वृषभ राशि, वृषभ राशि के बारे में अब हम जानने वाले हैं। मित्रों, वृषभ के सामने जो आपको अक्षर दिखाई दे रही है, जैसे कि ई, उ, ए, ओ, व आकार, व दीर्घी अथवा हर्षिकार, व दीर्घु अथवा हर्षुकार, वे और वो, इन सब में से अगर किसी भी किसी भी अक्षर से आपका नाम शुरू होता है तो आपकी जो राशि है वो वृषभ हुई। आपके जो राशि स्वामी हैं वो शुक्र देवता हुए और आपका जो जीवन रत्न है वो हीरा हुआ।
मित्रों, क्योंकि हमारे बहुत सारे भाई बंधु ऐसे हैं जो हीरा को धारण करने में सक्षम नहीं होंगे, तो वो लोग, जो लोग मध्यम वर्गीय हैं, वो हीरा के बदले में ओपल नाम का एक रत्न आता है, वो धारण कर सकते हैं अथवा ओपल फायर भी धारण कर सकते हैं। लेकिन जो लोग उसको धारण करने में सक्षम नहीं होंगे, वो लोग ओपल के बदले में स्फटिक धारण करेंगे, फ़ायदा वो भी उतना ही करेगा। अंतर क्या है कि स्फटिक आपको डेढ़ से दो साल बाद चेंज करना पड़ता है, ओपल आपको ओपल आपको चार से पाँच साल के बाद लगभग चेंज करना पड़ता है और हीरा जो है लगभग पंद्रह से बीस साल के बाद, या यूँ कहूँ तो वो आजीवन ही रह जाता है, धीरे धीरे करके पावर उसमें से समाप्त हो जाती है। लेकिन जो हमारे भाई बंधु इन तीनों में से किसी भी रत्न को धारण करने में सक्षम नहीं होंगे, उनके लिए मैं बताने जा रहा हूँ उनका जीवन रत्न के बदले में जीवन मंत्र। मित्रों, जीवन मंत्र के द्वारा भी फायदा आप बराबर का ले सकते हो। जीवन मंत्र है आपका ओम शुंग शुक्राय नमः, ओम शुंग शुक्राय नमः, ओम शुंग शुक्राय नमः। इसमें शुंग जो है वही बीज मंत्र है और वही एक ऐसा शब्द है जिस पर वृषभ राशि वालों की ज़िंदगी टिकी हुई है। मित्रों, तो इस मंत्र का आप दैनिक जरूर जाप करें, आपको फ़ायदा बराबर का होगा। और इसका शर्त यह है कि इस मंत्र का जाप आप केवल और केवल शुक्रवार के दिन से स्टार्ट कर सकते हो। और दूसरा शर्त यह है कि इस मंत्र का जाप आप रुद्राक्ष के माला पर में करोगे। मित्रों, फ़ायदा बराबर का होगा, चाहे आप रत्न रत्न धारण करो अथवा मंत्र धारण करो। मैं आपको बता दूं कि इसको धारण करने से विशेष रूप से क्या-क्या फ़ायदा होगा आपका। ये एक ऐसा रत्न है अथवा ये एक ऐसा मंत्र है जिसके जाप करने से आप बहुत कम समय में मालामाल हो सकते हो। मित्रों, इसके मंत्र के जाप करने से अथवा इस रत्न को धारण करने से क्या होगा कि आपके रूप में वृद्धि होने लगेगी, आपकी सौंदर्य जो है बढ़ने लगेंगे, आपका यश बढ़ने लगेगा, इज्जत और प्रतिष्ठा में प्रचुर मात्रा में वृद्धि होगी। कहते हैं कि जिस किसी व्यक्ति को मधुमेह, चीनी अथवा शुगर की बीमारी है, अगर वो व्यक्ति इस मंत्र का जाप करता है तो उस व्यक्ति के जीवन से वो बीमारी सदा सदा के लिए दूर हो जाती है। मित्रों, इसके अलावा अगर आपके वैवाहिक जीवन में कोई समस्या आ रही है तो वो भी दूर हो जाएगी। आपके आपसी संबंध में अगर कोई परेशानी आ रही है तो वो भी दूर हो जाएगी। इसलिए इस मंत्र का दैनिक जाप करें अथवा इस रत्न को वृषभ राशि वाले निश्चित रूप से धारण करें।
वृषभ राशि वालों का आज का राशिफल 15 नवंबर 2019 दिन शुक्रवार। अनचाहे ख्यालों को दिमाग पर कब्जा न करने दें, शांत और तनाव रहित रहने की कोशिश करें। इससे आपकी मानसिक दृढ़ता बढ़ेगी। दिन की शुरुआत में ही आज आपको कोई आर्थिक हानि हो सकती है, जिससे सारा दिन खराब हो सकता है। परिवार के।
सदस्यों की मदद करने के लिए अपने खाली समय का सदुपयोग करें। रोमांटिक मुलाकात आपकी खुशी में तड़के का काम करेगी। आज के दिन आप कार्य क्षेत्र में कुछ बढ़िया कर सकते हैं। खाली वक्त का सही इस्तेमाल करना आपको सीखना ही होगा, नहीं तो जीवन में आप कई लोगों से पीछे रह जाएंगे। आज आप अपने जीवन साथी के साथ कुछ बेहतरीन पल गुजार सकते हैं। मित्रों, स्वास्थ्य के लिहाज से आज का दिन आपका बढ़िया नहीं है। धन संपत्ति के मामले में भी समय आज आपका काफ़ी संघर्षपूर्ण बीतने वाला है। पारिवारिक जीवन आज आपका सामान्य रहने वाला है। प्रेम संबंध के मामले में समय आपका बहुत बढ़िया है। बिजनेस आज आपका सामान्य तरीके से चलेगा। पढ़ाई लिखाई के मामले में विद्यार्थी का मन लगेगा। अगर कोई रिजल्ट आने वाला है तो मध्यम रहेगा और नौकरी करने वाले लोगों के लिए भी आज का दिन ठीक ठाक ही रहेगा। वैवाहिक जीवन जो है आज आपका बढ़िया रहने वाला है। मित्रों, उपाय आपके लिए ये है कि खीर, आज आप खीर खाएं, इससे आपका स्वास्थ्य यानी कि हेल्थ जो है वो बढ़िया रहेगा। तो मित्रों, यही थी वृषभ राशि वालों की आज की राशिफल। आइए जानते हैं मिथुन राशि के बारे में। मित्रों, मिथुन, मिथुन के सामने जो आपको अक्षर दिखाई दे रहा है, जैसे कि क, का, की, कु, घ, अ, छ, के, को और ह, इनमें से अगर किसी भी अक्षर से आपका नाम शुरू होता है तो आपकी जो राशि है वो मिथुन हुई। जैसे कि अगर आपका नाम है कमलेश तो आपकी राशि मिथुन हुई। जैसे कि आपका नाम है किरण तो आपकी राशि मिथुन हुई। इसी प्रकार से आप आगे बढ़ते चले जाओगे, लास्ट में है ह, तो ह से जैसे कि नाम है आपका हंसराज, तो आपकी राशि मिथुन हुई। आपका क्या नाम है मिथुन में, आप मुझे कमेंट करके बताएं। और आपके राशि स्वामी हुए बुध देवता और आपका जीवन रत्न जो है वो पन्ना हुआ। मित्रों, अगर आप कोई रत्न, पत्थर, स्टोन, अंगूठी, जेम्स, चाहे आप अपनी भाषा में जो भी कहते हो, धारण करना चाहते हो, तो पन्ना नाम का एक ऐसा रत्न है जिसको आप धारण कर सकते हो। मित्रों, क्योंकि पन्ना एक काफ़ी महंगा रत्न है, हो सकता है आप में से हमारे बहुत सारे भाई बंधु इसे अफोर्ड ना कर पाएँ और धारण नहीं कर पाएँ। तो पन्ना के बदले में आप उसका छोटा भाई यानी कि ओनेक्स धारण कर सकते हो। ओनेक्स और पन्ना में अंतर ये है कि ओनेक्स जो आप धारण करोगे तो डेढ़ से दो साल के बाद उसको आपको चेंज करना होगा, और पन्ना अगर धारण करोगे तो उसको आप दस साल तक पहन के रख सकते हो। मित्रों, लेकिन जो लोग ओनेक्स अथवा पन्ना दोनों में से कुछ भी धारण करने में सक्षम नहीं है, अपने जीवन रत्न को धारण करने में सक्षम नहीं है, तो वो लोग इसके बदले में अपने जीवन रत्न के बदले में जीवन मंत्र का जाप करेंगे। जीवन मंत्र है ओम बंग बुधाय नमः, ओम बोंग बुधाय नमः, ओम बोंग बुधाय नमः।
ये आपका जीवन मंत्र है। मिथुन राशि वाले का जो संपूर्ण जीवन टिका हुआ है वो बोंग नाम का बीज मंत्र है, उस पर टिका हुआ है। तो आपको इसका प्रत्येक दिन जाप करना है। शर्त यह है कि इस मंत्र का जाप आप बुधवार के दिन से स्टार्ट करोगे और प्रत्येक दिन 108 बार करोगे, क्योंकि आपका जो लकी डे है, भाग्यशाली दिन है, वो बुधवार ही है और लकी कलर जो है वो हरा है। मित्रों, इससे क्या फ़ायदा होगा आपको मैं बता देता हूँ। अगर इस मंत्र का जाप करते हो अथवा इस रत्न को धारण करते हो तो इससे आपकी चमत्कारिक रूप से स्मरण शक्ति बढ़ जाएगी, आपकी याददाश्त शक्ति, मेमोरी पावर बहुत तेज हो जाएगी। हाजमा नाम का अगर बीमारी है तो वो दूर हो जाएगा। नौकरी अथवा व्यापार में अगर उन्नति नहीं हो रही है तो उसमें उन्नति होने लगेगी। आर्थिक स्थिति अगर आपकी कमज़ोर है तो वो आपकी सुदृढ़ हो जाएगी और आर्थिक स्थिति इतनी सुदृढ़ हो जाएगी जो आपको कोई हिला नहीं पाएगा। रुपये पैसे की कहीं से भी कोई दिक्कत है तो वो सब दूर हो जाएगा। इसलिए मित्रों, आप इस रत्न को अथवा इस मंत्र का जाप करें। आपके जीवन से धीरे धीरे करके जैसे जैसे मंत्र की संख्या बढ़ेगी, आपके जीवन से समस्याओं की संख्या घटती चली जाएगी।
मिथुन राशि वालों का आज का राशिफल यानी कि 15 नवंबर 2019 दिन शुक्रवार। मित्रों, मिथुन राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा रहने वाला है, आइए जानते हैं। आपकी जीत और मेहनत और परिवार का सहयोग इच्छित परिणाम देने में कामयाब रहेंगे, लेकिन तरक्की की रफ्तार बरकरार रखने के लिए मेहनत इसी तरह जारी रखें। अगर आपको लगता है कि आपके पास पर्याप्त धन नहीं है तो आज घर में किसी बड़े से धन संचित करने की सलाह लें, जिन्हें भावनात्मक सबल की ज़रूरत है। वे पाएंगे कि बड़े मदद के लिए आगे आ रहे हैं। जो लोग प्रेम के संगीत में डूबे हुए हैं वही इसकी स्वर लहरियों का आनंद ले सकते हैं। आज के दिन आप भी उस संगीत को सुन सकेंगे जो दुनिया के बाकी सभी गीतों को भुला देगा। सहकर्मियों और वरिष्ठों से मिला सहयोग आपके उत्साह में इजाफा करेगा। आज के समय में आपके लिए वक्त निकाल पाना बहुत मुश्किल है, लेकिन आज ऐसे दिन हैं जब आपके पास अपने लिए भरपूर समय होगा। शादी के बाद वैवाहिक जीवन में प्यार सुनने में मुश्किल जरूर लगता है, लेकिन आप आज महसूस करेंगे कि यह मुमकिन है। मित्रों, स्वास्थ्य के मामले में आज का समय सामान्य रहने वाला है। धन संपत्ति के मामले में समय अच्छा रहने वाला है। पारिवारिक जीवन भी आज आपका सामान्य रहने वाला है। प्रेम संबंध के मामले में समय आपका अच्छा रहने वाला है। व्यवसाय, नौकरी और पढ़ाई लिखाई के मामले में समय बहुत अच्छा रहने वाला है। अगर कोई रिजल्ट आने वाला है तो वो भी अच्छा रहेगा। वैवाहिक जीवन भी आज आपका अच्छा रहेगा। उपाय आपके लिए यह है कि काले धतूरे के बीज अगर आप शिवलिंग पे चढ़ाते हो तो आज का दिन आपके लिए स्वास्थ्य के मामले में बढ़िया रहेगा। तो यही थी मिथुन राशि वालों की आज की राशिफल।
आइए जानते हैं कर्क राशि के बारे में। मित्रों, कर्क के सामने जो आपको अक्षर दिखाई दे रही है, जैसे कि ही, हु, हे, हो, डा, डी, डू, डे और डो, इनमें से अगर किसी भी अक्षर से आपका नाम शुरू होता है तो आपकी जो राशि है वो कर्क हुई। आपके जो राशि स्वामी है वो चंद्रमा देवता हुए और आपका जो जीवन रत्न है वो मोती हुआ। मित्रों, अगर आप कोई रत्न, पत्थर, स्टोन, रिंग, जेम्स, चाहे आप अपनी भाषा में जो भी कहते हो, धारण करना चाहते हो तो मोती नाम का एक ऐसा रत्न है जिसको आप धारण कर सकते हो। मित्रों, मोती अथवा मून स्टोन दोनों एक ही है, लेकिन हमारे जो भाई बंधु इस रत्न को धारण करने में सक्षम नहीं होंगे वो लोग इसके बदले में जीवन रत्न के बदले में जीवन मंत्र का जाप कर सकते हैं। मित्रों, जीवन मंत्र है आपका ओम चंद्रमसे नमः, ओम चंद्रमसे नमः, ओम चंद्रमसे नमः, चंद्रमसे नमः, चंद्रमसे नमः। मित्रों, कर्क राशि वालों का जो संपूर्ण जीवन टिका हुआ है वो केवल चंद्र पर में ही टिका हुआ है। यही इनके जीवन का बीज मंत्र भी है। मित्रों, इस मंत्र का आपको दैनिक रोज 108 बार जाप करना है। इस मंत्र के जाप का दो शर्त है। पहला शर्त यह है कि इस मंत्र का जाप आप दैनिक रोज करोगे 108 बार, और दूसरा शर्त यह है कि इस मंत्र का जाप आप केवल और केवल सोमवार के दिन से स्टार्ट करोगे और रुद्राक्ष के माला पर करोगे। आप गौर करोगे आपके जीवन से धीरे धीरे करके सारी समस्याओं का अंत हो जाएगा। इससे आपको और भी क्या फायदा होगा, जैसे कि आपके मन में सकारात्मक विचार उत्पन्न होना शुरू हो जाएगा, क्रिएटिव आइडियाज आने शुरू हो जाएंगे अद्भुत रूप से, जैसा आपको पहले कभी ना आया होगा। आपके मन से जितनी भी नकारात्मक चीज़ें हैं वो सब धीरे धीरे करके दूर हो जाएंगी, मन की बेचैनी मिट जाएगी। इसे धारण करने पर अगर आपको सर्दी जुकाम रहता है तो वो दूर हो जाएगा, भय मुक्त जीवन हो जाएगा और सुख की तरफ आप आगे बढ़ेंगे। मित्रों, अगर आपकी माता से कुछ अनबन रहती है, टेंशन है, तो वो भी दूर हो जाएगी। अगर आपका मन ज़्यादा चंचल रहता है तो वो भी स्थिर हो जाएगा। मन अगर जल्दी डर जाता है अथवा घबरा जाता है तो वो भी ठीक हो जाएगा। ऐसी अनेक प्रकार की कोई भी समस्याएं हैं आपके जीवन में तो वो सब दूर हो जाएंगी। मित्रों, अगर आप सक्षम हो, पैसे की दिक्कत नहीं है, तो आप मोती धारण करो और जिस किसी भाई बंधु के पास पैसे की दिक्कत है वो लोग इस मंत्र का जाप करें, फायदा बराबर का होगा।
कर्क राशि वालों का आज का राशिफल यानी कि 15 नवंबर दिन शुक्रवार 2019। मित्रों, अपनी शारीरिक चुस्ती फुर्ती को बनाए रखने के लिए आप आज का दिन खेलने में व्यतीत कर सकते हैं। जो लोग अब तक पैसे की बेवजह, पैसे को बेवजह खर्च कर रहे थे, आज उन्हें समझ आ सकता है कि पैसे के जीवन में क्या अहमियत है, क्योंकि आज अचानक आपको पैसे की ज़रूरत पड़ेगी और आपके पास पर्याप्त धन नहीं होगा। जितना आपने सोचा था आपका भाई उससे ज़्यादा मददगार साबित होगा। आज आप ऐसे इंसान से मिल सकते हैं जो आपको खुद अपनी ज़िंदगी में या ज़िंदगी से ज़्यादा चाहता होगा। आज कार्यक्षेत्र में आपके किसी पुराने काम की तारीफ हो सकती है। आपके काम को देखते हुए आज आपकी तरक्की भी संभव है। कारोबारी आज अनुभवी लोगों से कारोबार को आगे बढ़ाने की सलाह ले सकते हैं। आज आप ऑफिस से घर वापस आकर अपना पसंदीदा काम कर सकते हैं। इससे आपके मन को शांति मिलेगी। आज आपको अपने जीवन साथी से एक बार फिर आ, प्यार हो जाएगा। मित्रों, स्वास्थ्य के लिहाज से आज का दिन अच्छा है। धन संपत्ति के मामले में भी समय आज आपका खराब रहने वाला है, अच्छा नहीं रहने वाला है। पारिवारिक जीवन आज आपका बढ़िया रहने वाला है। प्रेम संबंध और वैवाहिक जीवन के मामले में समय आपका अच्छा है। व्यवसाय के मामले में आज आपका समय बढ़िया रहने वाला है। पढ़ाई लिखाई करने में विद्यार्थी को मन लगेगा। नौकरी करने वाले लोगों के लिए भी आज का दिन बढ़िया है। उपाय आपके लिए ये है कि घर में पौधों के गमले में या बाथरूम में हरे पत्थर के दाने या हरा मार्बल रखने से आर्थिक स्थिति जो है आपकी वो अच्छी हो जाएगी। तो यही थी कर्क राशि वालों की आज की राशिफल।
आइए जानते हैं सिंह राशि के बारे में। मित्रों, सिंह के सामने जो आपको अक्षर दिखाई दे रहा है, जैसे कि म, मा, मी, मु, मे, मो, ट, टा, टी, टू, टे, इन सब में से अगर किसी भी अक्षर से आपका नाम शुरू होता है तो आपकी जो राशि है वो सिंह हुई। आपके जो राशि स्वामी है वो सूर्य देवता हुए। आपका जो जीवन रत्न है वो माणिक्य हुआ। जैसे अगर आपका नाम मंजीत है तो आपकी राशि सिंह हुई। जैसे आपका नाम मीरा है तो आपकी राशि सिंह हुई। इसी प्रकार से लास्ट तक आप चले जाओ, जिस अक्षर पर में भी आपका नाम है इसमें से अगर तो आपकी राशि सिंह होगी। मित्रों, अगर आप कोई रत्न, पत्थर, स्टोन, अंगूठी, जेम्स, चाहे अपनी भाषा में आप जो भी कहते हो, धारण करना चाहते हो तो माणिक्य नाम का रत्न धारण कर सकते हो। मित्रों, जो हमारे भाई बंधु इस रत्न को धारण करने में सक्षम नहीं है, वो लोग माणिक्य के बदले में, यानी कि जीवन रत्न के बदले में जीवन मंत्र का जाप कर सकते हैं।
आपका जीवन मंत्र क्या है? ओम सूर्य देवाय नमः, ओम सूर्य देवाय नमः, यानी कि ओम सूर्य देवाय नमः। आपका जो जीवन टिका हुआ है वो सूर्य पे टिका हुआ है। सिंह राशि वाले, आपके जीवन का जो बीज मंत्र है वो सूर्य ही है और आपका संपूर्ण जीवन सूर्य पर में ही टिका हुआ है। इसलिए आपको इस मंत्र का दैनिक जाप करना है। इसका शर्त यह है कि इस मंत्र का जाप आप केवल और केवल रविवार के दिन से ही स्टार्ट कर सकते हो। और दूसरा शर्त यह है कि इस मंत्र का जाप आप केवल और केवल रुद्राक्ष के माला पर में ही कर सकते हो। इन दोनों शर्त को आप अपने जीवन में लागू कर लो, फिर देखो आपके जीवन से सभी समस्याओं का धीरे धीरे करके अंत हो जाएगा। मित्रों, इस रत्न को धारण करने से अथवा इस मंत्र के जाप से आपको क्या-क्या फ़ायदा हो सकता है, आइए मैं आपको बता देता हूँ। अगर इस रत्न को आप धारण करते हो अथवा इस मंत्र को जाप करते हो और आप चाहते हो गवर्नमेंट फील्ड में जाना और आपको परेशानी आ रही है, तो इस रत्न के धारण करने के बाद अथवा इस मंत्र के जाप करने के बाद वो परेशानी नहीं आएगी और बड़ी सुगमता से अगर आपके भाग्य में है तो गवर्नमेंट फील्ड में आप इंटर कर सकते हो, गवर्नमेंट जॉब आपको मिल सकती है। जो लोग प्रशासनिक क्षेत्र में है, एडमिनिस्ट्रेशन के क्षेत्र में, पुलिस, सेना, इन सब क्षेत्र में है, डिसिप्लिन के क्षेत्र में है, तो उन लोगों को ये रत्न धारण करना चाहिए, आपको निश्चित रूप से सफलता प्राप्त होगी। इस रत्न को धारण करने के बाद अथवा इस मंत्र के जाप करने के बाद आपके चेहरे पर में एक बहुत ही अद्भुत सा चमक आ जाएगा, एक तेज आ जाएगा सूर्य की तरह, जो देख करके लोग एक बार में आकर्षित हो जाएंगे। मित्रों, इस मंत्र के जाप का तो कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है, लेकिन इस रत्न के धारण करने के बाद अगर आपको ऐसा कुछ महसूस होता है जैसे कि आपके सिर में दर्द होना, पारिवारिक समस्याओं का बढ़ना, अपयश मिलना, कलंक लगना, तो आप समझ लें कि ये रत्न मुझे सूट नहीं कर रहा है और तत्क्षण फौरन उस रत्न को उतार दें और मंत्र का जाप कंटिन्यू रखें।
सिंह राशि वालों का आज का राशिफल यानी कि 15 नवंबर 2019 दिन शुक्रवार। आपका तल्ख रवैया दोस्तों के लिए परेशानी पैदा कर सकता है। आपका पैसा तभी आपके काम आएगा जब आप उसको संचित करेंगे। यह बात भली भांति जान लें, नहीं तो आपको आने वाले समय में पछताना पड़ेगा। आपको आश्चर्य में डालते हुए आपके बचाव में आपका भाई आगे आएगा। आपको एक दूसरे की खुशी के लिए आपसी सहयोग और साथ में मिलकर काम करने की ज़रूरत है। याद रखें कि सहयोग जीवन का केंद्र बिंदु है। आज आप अपने प्रिय से अपने जज्बात का इजहार करने में महसूस मुश्किल महसूस करेंगे। जो लोग विदेश व्यापार से जुड़े हैं उन्हें आज मन माफिक फल मिलने की पूरी उम्मीद है। इसके साथ ही नौकरी पेशा से जुड़े इस राशि के जातक आज अपनी प्रतिभा का पूर्ण इस्तेमाल कार्य क्षेत्र में कर सकते हैं। उन चीज़ों को दोहराना जिनका अब आपके जीवन में कोई महत्व नहीं है, आपके लिए ठीक नहीं है। ऐसा करके आप अपना वक्त ही बर्बाद करेंगे और कुछ नहीं। खराब मिजाज के चलते आप महसूस कर सकते हैं कि आपका जीवन साथी आपको बेवजह तंग कर रहा है।
मित्रों, स्वास्थ्य के लिहाज से आज का दिन आपका उतना अच्छा नहीं है। धन संपत्ति के मामले में भी समय खराब है। पारिवारिक जीवन आज आपका अच्छा रहने वाला है। प्रेम संबंध और वैवाहिक जीवन के मामले में समय बहुत खराब है। व्यवसाय के मामले में यानी कि बिजनेस के मामले में समय जो है आपका वो अच्छा है। पढ़ाई लिखाई करने वाले विद्यार्थियों के लिए भी आज का दिन अच्छा है, रिजल्ट आने वाला है तो वो अच्छा रहेगा। और नौकरी करने वाले लोगों के लिए भी आज का दिन बढ़िया है। उपाय उपाय आपके लिए यह है कि तांबे की चैन में डाले गए रुद्राक्ष अगर है आपके पास तो उसको धारण कर लें, इससे आपका प्रेम संबंध जो है वो धीरे धीरे अच्छा हो जाएगा। तो यही थी सिंह राशि वालों की आज की राशिफल।
आइए जानते हैं कन्या राशि के बारे में। मित्रों, कन्या के सामने जो आपको अक्षर दिखाई दे रही है, जैसे कि ढो, पा, पी, पू, मूर्धन्य स, न, ठ, पे, पो, इनमें से अगर किसी भी अक्षर से आपका नाम शुरू होता है तो आपकी जो राशि है वो कन्या हुई। जैसे कि पंकज भी अगर आपका नाम है प अक्षर पर में तो भी आपकी राशि कन्या हुई, कन्या ही हुई। जैसे कि पुष्पा नाम है आपका तो भी आपकी राशि कन्या हुई। पी अक्षर पर में जैसे कि पिंकेश नाम है तो भी आपकी राशि कन्या ही हुई। अब इनमें से किस अक्षर पर में क्या नाम है आपका, अब आप सभी का नाम तो मुझे याद नहीं या आप सभी का नाम तो मैं नहीं जानता, इसलिए आप अपना नाम कमेंट में लिख के मुझे बताएं क्या नाम है आपका। मित्रों, और आपके जो राशि स्वामी हैं वो बुध देवता हुए, आपका जो जीवन रत्न है वो पन्ना हुआ। मित्रों, आपका जो भाग्यशाली दिन है वो बुधवार है और आपका जो भाग्यशाली रंग है वो हरा है। मित्रों, अगर आप कोई रत्न, पत्थर, स्टोन, जेम्स धारण करना चाहते हो तो पन्ना नाम का एक ऐसा रत्न है जिसको आप धारण कर सकते हो। लेकिन हमारे जो भाई बंधु इस रत्न को धारण करने में सक्षम नहीं है, वो लोग इसके बदले में ओनिक्स भी धारण कर सकते हैं, जो कि इसका छोटा भाई है। अंतर यह है कि ओनिक्स आप डेढ़ से दो साल पहन के रख सकते हो, उसके बाद आपको बदलना पड़ेगा क्योंकि उसकी पावर, उसकी क्षमता समाप्त हो जाती है। और पन्ना को सात से दस साल तक आप पहन के रख सकते हो मित्रों। लेकिन जो भाई बंधु ओनिक्स अथवा पन्ना धारण करने में सक्षम नहीं है, वो लोग अपने जीवन रत्न के बदले में जीवन मंत्र का जाप करेंगे। <clears throat> उनका जीवन मंत्र है ओम बुंग बुधाय नमः, ओम बुंग बुधाय नमः, ओम बुंग बुधाय नमः। बुंग जो है सो उनका जीवन मंत्र है, इसलिए आपको इस मंत्र का जाप करना चाहिए। फायदा आपको जितना उस रत्न को धारण करके मिलेगा उतना ही इस मंत्र के जाप से भी मिलेगा। मित्रों, इस मंत्र का जाप का दो शर्त है। पहला शर्त यह है कि इस मंत्र का जाप केवल और केवल आप बुधवार के दिन से शुरुआत कर सकते हो, स्टार्ट कर सकते हो। और दूसरा शर्त यह है कि इस मंत्र का जाप आप केवल और केवल रुद्राक्ष की माला पर में करोगे। मित्रों, बुधवार के दिन सुबह में मॉर्निंग में स्नान वगैरह करके एक रुद्राक्ष की माला लेके आसनी लगा के बैठ जाना है और इस मंत्र का एक माला जाप कर लेना है। उसके बाद ऐसे ही डेली कंटिन्यू करना है। इस मंत्र के जाप से अथवा इस रत्न के धारण करने से क्या फ़ायदा होगा आपको? आपकी स्मरण शक्ति जो है चमत्कारिक रूप से बढ़ जाएगी। आपको कोई भी चीज़ एक ही बार में देखोगे और आपको याद हो जाएगा। अगर आपके घर में धन संपत्ति की दिक्कत है तो वो समस्या दूर हो जाएगी। आर्थिक स्थिति अगर ख़राब है तो वो दूर हो जाएगी। पैसे से संबंधित किसी भी प्रकार की समस्या है तो वो दूर हो जाएगी। नौकरी अथवा व्यापार में दिक्कत आ रही है वो दूर हो जाएगी। मन में बेचैनी रहती है वो दूर हो जाएगी। सकारात्मक परिणामों की प्राप्ति होगी। तो मित्रों, आइए अब आगे विशेष जानते हैं कन्या राशि के बारे में कि क्या है।
कन्या राशि वालों का आज का राशिफल यानी कि 15 नवंबर 2019 दिन शुक्रवार। अपने खान पान का विशेष ध्यान रखें, खासतौर पर माइग्रेन के मरीजों को समय पर खाना नहीं छोड़ना चाहिए, नहीं तो उन्हें व्यर्थ में भावनात्मक तनाव से गुजरना पड़ सकता है। जो लोग काफ़ी वक्त से आर्थिक तंगी से गुजर रहे थे उन्हें आज कहीं से धन प्राप्त हो सकता है, जिससे जीवन की कई परेशानियाँ दूर हो जाएंगी। दोस्त शाम के लिए कोई बढ़िया योजना बनाकर आपका दिन खुशनुमा कर देंगे। आपके ईमानदार और जिंदा दिल प्यार में जादू करने की ताकत है। आज आप दूसरे दिनों की तुलना में अपने लक्ष्यों को कुछ ज़्यादा ही ऊंचा तय कर सकते हैं। अगर आप, अगर परिणाम आपकी उम्मीद के मुताबिक ना आए तो निराश ना हो। अगर आप लंबे समय से अपने जीवन में किसी रोचक चीज़ के होने का इंतजार कर रहे हैं तो निश्चय ही आपको उसके संकेत दिखाई देने लगेंगे। आप अपने जीवन साथी के प्यार की मदद से ज़िंदगी को मुश्क-, ज़िंदगी की मुश्किल को आसान करना सीख जाएंगे या आसान कर लेंगे। स्वास्थ्य के लिहाज से आज का दिन आपका बढ़िया नहीं रहने वाला है। धन संपत्ति के मामले में समय आपका बहुत अच्छा है। पारिवारिक जीवन भी बहुत अच्छा है। प्रेम संबंध और वैवाहिक जीवन के मामले में भी समय आपका बहुत अच्छा है, लेकिन व्यवसाय के मामले में समय आपका अच्छा नहीं है। पढ़ाई लिखाई में विद्यार्थी को मन नहीं लगेगा। नौकरी करने वाले लोगों के लिए भी आज का दिन बढ़िया नहीं है। उपाय आपके लिए है कि चांदी के गिलास से पानी पीना आज आपके स्वास्थ्य के लिए लाभदायक रहेगा। तो मित्रों, यही थी कन्या राशि वालों की आज की राशिफल।
तुला राशि। मित्रों, आइए तुला राशि के बारे में जानते हैं। तुला के सामने जो आपको अक्षर दिखाई दे रहा है, जैसे कि र, रा, री, रू, रे, रो, ता, ती, तू, ते, इन सब में से अगर किसी भी अक्षर से आपका नाम शुरू होता है तो आपकी जो राशि है वो तुला हुई, आपके जो राशि स्वामी हैं वो शुक्र देवता हुए और आपका जो जीवन रत्न है वो ओपल अथवा हीरा हुआ। मित्रों, हमारे जो भाई बंधु कोई रत्न, कोई जेम्स, पत्थर, स्टोन, रिंग अथवा आप जो भी कहते हो वो धारण करना चाहते हो तो आप हीरा धारण कर सकते हो अगर आप सक्षम हो तो। जो भाई बंधु हीरा धारण करने में सक्षम नहीं है वो लोग ओपल फायर धारण करेंगे। जो लोग ओपल फायर धारण करने में सक्षम नहीं है वो लोग सिर्फ प्लेन ओपल धारण करेंगे। जो लोग ओपल भी प्लेन धारण करने में सक्षम नहीं है वो लोग केवल और केवल स्फटिक धारण करेंगे। मित्रों, अंतर ये है कि ओपल अथवा ओपल फायर आप पाँच से सात साल तक धारण करके रख सकते हो, हीरा आजीवन धारण करके रख सकते हो, क्योंकि ओपल अथवा ओपल फायर की शक्ति जो है वो पाँच से सात साल बाद समाप्त हो जाती है। स्फटिक अगर धारण करते हो उसका डेढ़ से दो साल बाद उसकी पावर समाप्त हो जाती है। मित्रों, लेकिन जो लोग इस सभी को धारण करने में सक्षम नहीं होंगे, क्या उनके जीवन से समस्या का अंत नहीं होगा? निश्चित रूप से होगा। उनको क्या करना है कि इसके बदले में, जीवन रत्न के बदले में उसके टक्कर का जीवन मंत्र का दैनिक जाप करना है। जीवन मंत्र है ओम शुंग शुक्राय नमः, ओम शुंग शुक्राय नमः। आपका जो संपूर्ण जीवन टिका हुआ है तुला राशि वाले, वो शुंग नाम का एक बीज मंत्र है, उस पर में आपका संपूर्ण जीवन टिका हुआ है। मित्रों, इस मंत्र के जाप करने का विधान यह है कि आप शुक्रवार के दिन मॉर्निंग में स्नान वगैरह करके रुद्राक्ष की माला लेके आसनी जमीन पे बिछा करके बैठ जाओगे और उसके बाद इस मंत्र का जाप स्टार्ट करोगे। शुक्रवार के दिन से ही इस मंत्र का जाप स्टार्ट करना है। उसके बाद दैनिक इसी प्रकार से स्नान करके मॉर्निंग में और इस मंत्र का जाप करना है। मित्रों, इस मंत्र के जाप से अथवा इस रत्न को धारण करने से फायदा आपका क्या होगा मैं आपको बता देता हूँ। मित्रों, ये एक बहुत ही चमत्कारिक मंत्र है। धीरे धीरे आपको ये मालामाल करता जाएगा, पैसे से संबंधित समस्याओं को ये दूर करता जाएगा। आपके धन, यश, सौंदर्य, रूप, इज्जत, प्रतिष्ठा, यश में वृद्धि करना शुरू कर देगा। कहते हैं कि अगर किसी व्यक्ति को मधुमेह की बीमारी है तो वो लोग अगर इस रत्न को धारण करते हैं अथवा इस मंत्र का जाप करते हैं तो उसमें भी ये लाभदायक सिद्ध होता है। इसलिए दैनिक रूप से इस मंत्र का जाप करें और इस रत्न को अगर आप धारण कर लेते हैं तो भी अगर आप चाहें तो इस मंत्र का जाप कर सकते हैं। यही थी मित्रों तुला राशि के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी।
तुला राशि वालों का आज का राशिफल यानी कि 15 नवंबर 2019 दिन शुक्रवार। मित्रों, तुला राशि वालों का आज का दिन कैसा रहने वाला है, आइए जानते हैं। शारीरिक बीमारी के सही होने की काफ़ी संभावनाएँ हैं, जिसके चलते आप शीघ्र ही खेलकूद में हिस्सा ले सकेंगे। जो लोग लघु उद्योग करते हैं उन्हें आज के दिन अपने किसी करीबी की कोई सलाह मिल सकती है, जिन्हें उन्हें आर्थिक लाभ होने की संभावना है। ऐसे दोस्तों के पास जाएं जिन्हें आपकी ज़रूरत है। किसी की प्यार में कामयाबी मिलने की कल्पना को सच कराने में मदद करें। आज आप अतिरिक्त जिम्मेदारी अपने कंधों पर ले सकते हैं, जो आपके लिए ज़्यादा आय और प्रतिष्ठा का सबब साबित होगी। जब आपसे राय पूछी जाए तो संकोच न करें, क्योंकि इसके लिए आपकी काफ़ी तारीफ होगी। आपका जीवन साथी आपको पाकर खुद को खुद नसीब, खुश नसीब समझता है। इन पलों का भरपूर उपयोग करें। मित्रों, स्वास्थ्य के लिहाज से आज का दिन आपका बहुत बढ़िया है। धन संपत्ति के मामले में भी समय बहुत अच्छा है। पारिवारिक जीवन आज आपका सामान्य रहने वाला है। प्रेम संबंध और वैवाहिक जीवन के मामले में भी समय जो है आपका वो सामान्य रहने वाला है। व्यवसाय के मामले में आज का दिन आपका अच्छा रहने वाला है और नौकरी करने वाले लोगों के लिए भी आज का दिन अच्छा है। पढ़ाई लिखाई करने में विद्यार्थी को मन लगेगा। पढ़ाई लिखाई करने में विद्यार्थी को मन लगेगा। अगर कोई आज रिजल्ट आने वाला है तो वो भी अच्छा रहेगा और आप अच्छा प्रदर्शन भी कर पाएंगे। उपाय आपके लिए ये है कि सेहत, शराब के शराब के सेवन से मंगल बिगड़ता है, इसलिए पारिवारिक सुख हेतु अगर आप इसका त्याग कर देते हैं तो आपके फैमिली में जो सुख है वो बढ़ेगा, पारिवारिक सुख आपका बढ़ेगा। तो यही थी तुला राशि वालों की आज की राशिफल।
आइए जानते हैं वृश्चिक राशि के बारे में। मित्रों, वृश्चिक के सामने जो आपको अक्षर दिखाई दे रहा है, जैसे कि तो, ना, नी, नु, ने, नो, य आकार, य दीर्घी अथवा हर्षिकार, य दीर्घु अथवा हर्षुकार, इन सब में से अगर किसी भी अक्षर से आपका नाम शुरू होता है तो आपकी जो राशि है वो वृश्चिक होती है। जैसे कि आपका नाम मान लो नी अक्षर पे है नीलेश अथवा नीलू, य अक्षर पर में है यश अथवा यशराज अथवा <laughs> यमराज। आपका जो भी नाम है मुझे तो याद नहीं, आप अपना नाम कमेंट करके मुझे ज़रूर बता सकते हो। मित्रों, तो आपकी जो राशि है वो वृश्चिक ही हुई और आपके जो राशि स्वामी हैं वो मंगल देवता हुए। आपका जीवन रत्न जो है वो मूंगा हुआ। आपके लिए जो भाग्यशाली दिन है वो मंगलवार हुआ। आपके लिए जो भाग्यशाली रंग है वो लाल हुआ। मित्रों, अगर आप कोई पत्थर, स्टोन, रत्न, जेम्स धारण करना चाहते हो तो मूंगा नाम का रत्न आप धारण कर सकते हो। मित्रों, मूंगा।
एक बहुत ही चमत्कारिक लेकिन खतरनाक रत्न भी है। जो लोग, जो भाई बंधु मूँगा को धारण करने में सक्षम नहीं है, वो लोग मूँगा के बदले में अपने जीवन रत्न के बदले में जीवन मंत्र का भी जाप कर सकते हैं। जीवन मंत्र है ओम मंग मंगलाय नमः, ओम मंग मंगलाय नमः। मंग जो है, मंग, यही आपका बीज मंत्र है। इसी मंग अक्षर पर में, यही मंग नाम का जो बीज मंत्र है, इस पर में आपका संपूर्ण जीवन टिका हुआ है वृश्चिक राशि वाले मित्रों। इस मंत्र का आपको दैनिक 108 बार जाप करना है। इस मंत्र के जाप का शर्त क्या है कि इस मंत्र का जाप आप केवल और केवल मंगलवार के दिन से उठा सकते हो, शुरू कर सकते हो। और दूसरा शर्त यह है कि इस मंत्र का जाप आप रुद्राक्ष के माला पर में करोगे। मित्रों, इस मंत्र के जाप के लिए आप मंगलवार के दिन सुबह में स्नान वगैरह करके रुद्राक्ष के माला को लेकर के एक आसन जमीन पे बिछा करके और वहाँ पर में आप बैठ करके उस मंत्र का जाप स्टार्ट कर दोगे और दैनिक रोज इसी हिसाब से जाप करोगे। इस मंत्र के जाप के जाप से अथवा इस रत्न को धारण करने से आपको क्या फ़ायदा होगा मित्रों? अगर आप इस रत्न को धारण करते हो अथवा इस मंत्र को जाप करते हो तो आपके साहस में चमत्कारिक रूप से वृद्धि हो जाएगी, आपका आत्मविश्वास बढ़ जाएगा। अब पुलिस, आर्मी, डॉक्टर, प्रॉपर्टी के काम करने वाले, हथियार निर्माण करने वाले, सर्जन, कंप्यूटर सॉफ्टवेयर अथवा हार्डवेयर इंजीनियर लोगों को मूँगा धारण करना चाहिए अथवा इस मंत्र का जाप करना चाहिए। मित्रों, अगर आपको रक्त संबंधी बीमारी है, पीलिया है, मिर्गी है, तो भी उस बीमारी को ये दूर करने में सक्षम है। मित्रों, मंत्र का तो कोई साइड इफेक्ट नहीं है, लेकिन अगर आप इस रत्न को धारण करते हो और आपको कुछ ऐसा महसूस होता है जैसे कि अचानक से दुर्घटना हो जाना, जीवन साथी के बीच में तनाव, टेंशन हो जाना, परिवार में कलह हो जाना, आपके कुटुंब रिलेटिव से मनमुटाव हो जाना, वाणी में दोष हो जाना, तो आपको समझना चाहिए कि मूँगा आपको सूट नहीं कर रहा है, आपको तत्क्षण मूँगा उतार देना चाहिए। वृश्चिक राशि वालों का आज का राशिफल यानी कि 15 नवंबर 2019 दिन शुक्रवार। क्षणिक आवेग में बहकर कोई निर्णय न लें, यह आपके बच्चों के हितों को हानि पहुंचा सकता है। आपका पैसा तभी आपके सामने आएगा या आपके काम आएगा जब आप उन्हें संचित करेंगे और यह बात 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 भली भांति जान लेंगे कि नहीं तो आपको आगे आने वाले समय में पछताना पड़ेगा। परिवार वालों का हँसी मजाक भरा बर्ताव घर के वातावरण को हल्का फुल्का और खुशनुमा बना देगा। आपको अपने प्रिय को खुद के हालात समझाने में दिक्कत महसूस होगी। आपके आत्मविश्वास में वृद्धि हो रहा है और तरक्की साफ नजर आ रही है। दिक्कतों का तेजी से मुकाबला करने की आपकी क्षमता आपको खास पहचान दिलाएगी। अगर आप अपने जीवन साथी की छोटी-छोटी बातों को नज़रअंदाज करेंगे तो उन्हें बुरा लग सकता है। मित्रों, स्वास्थ्य के लिहाज से आज का दिन आपका बढ़िया नहीं है। धन संपत्ति के मामले में भी समय अच्छा नहीं है। पारिवारिक जीवन आपका बहुत अच्छा रहने वाला है। प्रेम संबंध और वैवाहिक जीवन के मामले में आज आपको कुछ टेंशन, परेशानी, तनाव का सामना करना पड़ सकता है। व्यवसाय के मामले में आज का समय आपका बढ़िया है, बिजनेस आपका बढ़िया चलेगा। नौकरी चाकरी करने वाले लोगों के लिए भी आज का दिन बढ़िया है। पढ़ाई लिखाई करने वाले विद्यार्थियों को आज बढ़िया अच्छा सा आ, मौका मिलेगा अपने आप को आगे बढ़ाने का, अपने आप को प्रस्तुत करने का, पढ़ाई लिखाई में अच्छा प्रदर्शन भी कर पाएंगे। और उपाय आपके लिए ये है कि काला अथवा सफ़ेद कपड़ा अगर आप किसी साधु को दान में देते हैं तो इससे आपका स्वास्थ्य यानी कि हेल्थ जो है वो बेहतर होगा। तो यही थी वृश्चिक राशि वालों की आज की राशि फल। आइए पहले कुछ विशेष बातें जानते हैं धनु राशि के बारे में। मित्रों, धनु के सामने जो आपको अक्षर दिखाई दे रही है, जैसे कि ये, यो, भा, भी, भू, धा, फा, ढा, भे, इनमें से अगर किसी भी अक्षर से, किसी भी अक्षर से आपका नाम शुरू होता है तो आपकी जो राशि है वो धनु हुई। आपके जो राशि स्वामी है वो बृहस्पति देवता हुए और आपका जो जीवन रत्न है वो पुखराज हुआ। मित्रों, पुखराज आपका जो भाग्यशाली दिन है वो बृहस्पतिवार है और आपका जो भाग्यशाली रंग है वो पीला है। मित्रों, अगर आप कोई रत्न, पत्थर, स्टोन, जेम्स, रिंग धारण करना चाहते हो तो पुखराज नाम का एक ऐसा रत्न है जिसको आप धारण कर सकते हो। लेकिन पुखराज एक महंगा रत्न है, हो सकता है आप में से बहुत सारे भाई बंधु इस रत्न को धारण करने में सक्षम नहीं हो तो पुखराज के बदले में उसका एक छोटा भाई है जिसका नाम है सुनैला। सुनैला को भी आप धारण कर सकते हो। अंतर यह है कि सुनैला का पावर डेढ़ से दो साल रहता है और पुखराज का पावर पाँच से सात साल अथवा दस साल, ज़्यादा बढ़िया क्वालिटी का है तो दस साल। <clears throat> इस रत्न को आप धारण करके रख सकते हो। और मित्रों, इस रत्न को धारण करने से क्या फ़ायदा होगा आपको, मैं आपको बता देता हूँ। इस रत्न के धारण करने से आपकी प्रसिद्धि बढ़ने लगेगी, आप पॉपुलर होने लगोगे, आपके मान सम्मान में वृद्धि होने लगेगी। शिक्षा और करियर के क्षेत्र में चमत्कारिक रूप से ये आपको फ़ायदा करेगा। आपके संतान के क्षेत्र में, विद्या के क्षेत्र में, धन के क्षेत्र में और यश के क्षेत्र में, प्रतिष्ठा के क्षेत्र में आपको ये चमत्कारिक रूप से फ़ायदा करेगा और आपको सफलता दिलाएगा। लेकिन <clears throat> जो लोग इस रत्न को धारण करने में सक्षम नहीं हैं वो लोग अपने जीवन रत्न के बदले में जीवन मंत्र का जाप करेंगे। जीवन मंत्र है उनका ओम ब्रिंग बृहस्पतये नमः, ओम ब्रिंग बृहस्पतये नमः। ब्रिंग जो है वही जीवन मंत्र है आपका और ब्रिंग पर में ही आपका संपूर्ण जीवन टिका हुआ है। मित्रों, आपको क्या करना है, इस मंत्र के जाप का विधि ये है अथवा विधान ये है कि इस मंत्र का जाप आप बृहस्पतिवार के दिन से स्टार्ट कर सकते हो और रुद्राक्ष के माला पर में कर सकते हो। आपको क्या करना है कि बृहस्पति आने वाले बृहस्पतिवार के दिन
आपको सुबह में स्नान वगैरह करके एक रुद्राक्ष की माला हाथ में ले लेनी है, एक आसनी ले लेना है और बैठ जाना है आसनी ज़मीन पे बिछा करके और इस मंत्र का बृहस्पतिवार के दिन से जाप शुरू कर देना है और दैनिक रोज इसी प्रकार कम से कम एक माला जाप करना है। ज़्यादा से ज़्यादा आप जितना करोगे आपके लिए वो बेनिफिशियल रहेगा। मित्रों, इस मंत्र का अगर आप रोज जाप करते हो तो रत्न धारण करने से जितनी फायदा होंगे वो सारे फायदे आपको इस मंत्र के जाप से होंगे। साथ में इस मंत्र का आप जीवन भर जाप कर सकते हो, इसका कोई टाइम पीरियड नहीं है कि एक साल में इसका पावर कम हो जाएगा और दो साल में इसका पावर कम हो जाएगा या दस साल में इसका पावर कम हो जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। इसलिए इस मंत्र का जाप करते रहें और अपने जीवन से सभी समस्याओं को धीरे धीरे करके समाप्त कर लें।
धनु राशि वालों का आज का राशिफल यानी कि 15 नवंबर 2019 दिन शुक्रवार। दिन की शुरुआत आप योग ध्यान से कर सकते हैं, ऐसा करना आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा और सारे दिन आप में ऊर्जा रहेगी। आज यदि आप अपने दोस्तों के साथ कहीं घूमने जा रहे हैं तो पैसा सोच समझकर खर्च करें। धनहानि की उम्मीद है। आपके आकर्षण और व्यक्तित्व के जरिए आपको कुछ नए दोस्त मिलेंगे। जरा संभल कर, क्योंकि आपका प्रिय रोमानी तौर पर आपको मक्खन लगा सकता है, जैसे कि मैं तुम्हारे बगैर इस दुनिया में नहीं रह सकता अथवा नहीं रह सकती। मशहूर लोगों से मेलजोल आपको नई योजनाएं और आइडिया सुझाएंगे। अपने ज़बरदस्त आत्मविश्वास का फ़ायदा उठाएं, बाहर निकलें और कुछ नए संपर्क और दोस्त बनाएं। आज आपका वैवाहिक जीवन हंसी खुशी, प्यार और उल्लास का केंद्र बन सकता है। मित्रों, स्वास्थ्य के लिहाज से आज का दिन आपका बढ़िया है। धन संपत्ति के मामले में समय आपका अच्छा नहीं है। पारिवारिक जीवन आपका बढ़िया रहने वाला है। प्रेम संबंध और वैवाहिक जीवन के मामले में भी समय बहुत अच्छा है। व्यवसाय के मामले में, नौकरी के मामले में समय बढ़िया है और पढ़ाई लिखाई करने वाले विद्यार्थियों के लिए भी आज का समय बढ़िया है। उपाय यह है कि अपने बड़े भाई के विचारों का सम्मान करें और उनकी बात को मानें, इससे आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार होगा। तो यही थी धनु राशि वालों की आज की राशिफल।
आइए जानते हैं मकर राशि के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। मित्रों, मकर के सामने जो आपको अक्षर दिखाई दे रहा है, जैसे कि भो, जा, जी, खी, खू, खे, खो, गा और गी, इन सब में से अगर किसी भी अक्षर से आपका नाम शुरू होता है तो आपकी जो राशि है वो मकर हुई। आपके जो राशि स्वामी हैं वो शनि देवता हुए और आपका जो जीवन रत्न है वो नीलम हुआ। आपका जो शुभ दिन है वो शनिवार हुआ और आपका जो शुभ रंग है वो नीला हुआ। मित्रों, अगर आप कोई रत्न, पत्थर, स्टोन, जेम्स, रिंग कुछ भी धारण करना चाहते हो तो आप नीलम नाम का एक ऐसा रत्न है जिसको धारण कर सकते हो। मित्रों, जो लोग नीलम को धारण करने में सक्षम नहीं होंगे, क्योंकि नीलम एक
आ, बहुत कीमती रत्न है, बहुत कॉस्टली रत्न है, तो इसके बदले में आप नीली धारण कर सकते हैं। लेकिन मित्रों, नीलम एक चमत्कारिक रत्न भी है और नीलम एक खतरनाक रत्न भी है। इसको धारण करने से क्या फ़ायदा क्या नुकसान होगा मैं आपको बता देता हूँ। मित्रों, अगर आप नीलम धारण करते हो तो नीलम आपको आसमान पर उठा सकता है, तो खाक में भी मिला सकता है अगर आपको सूट नहीं किया तो। ये कुछ ही समय में आपको राजा बना सकता है तो कुछ ही समय में रंक भी बना सकता है मित्रों। इसलिए बिना कुंडली की जांच करवाए हुए नीलम आप धारण ना करें अथवा नीली भी धारण ना करें। इस रत्न को धारण करने से आपकी दूरदृष्टि बढ़ जाएगी, आप बहुत दूर तक भविष्य में देख पाओगे, कार्य कुशलता आपकी बढ़ जाएगी, आप किसी भी काम को करने की जो क्वालिटी होगी वो आप में बढ़ जाएगी, ज्ञान भी बढ़ जाएगा और, और बहुत जल्द ये आपको प्रसिद्ध कर देगा। लेकिन अगर ये आपको सूट नहीं कर रहा है तो शुरू में ही आपको अकारण हाथ पैर में दर्द होना शुरू हो जाएगा, ज़बरदस्त दर्द होने लगेगा, बुद्धि आपकी विपरीत हो जाएगी, धीरे धीरे करके संघर्ष जो है बढ़ने लगेगा और आपकी ज़िंदगी जो है अपने ही टेंशनों में उलझ के रह जाएगी। इसलिए ऐसा जब भी आपको लगे नीलम अथवा नीली को तुरंत उतार दें, क्योंकि वो आपको सूट नहीं कर रहा है मित्रों। लेकिन जो लोग अपने जीवन रत्न को धारण करने में सक्षम नहीं है, और एक चीज़ और बता दूं कि बिना कुंडली की जांच करवाए हुए आप इस रत्न को धारण ना करें। मित्रों, जो लोग इस रत्न को धारण करने में सक्षम नहीं है वो लोग अपने जीवन मंत्र का जाप करेंगे। आपका जीवन मंत्र है ओम शंग शनैश्चराय नमः, ओम शंग शनैश्चराय नमः। शंग जो है यही आपके जीवन का मूल आधार है, मूलभूत आधार है, यही आपका बीज मंत्र है। इस मंत्र का आपको दैनिक 108 बार जाप करना है। शर्त यह है कि इस मंत्र का जाप आप रुद्राक्ष के माला पर में करोगे और दूसरा शर्त यह है कि शनिवार के दिन से ही इस मंत्र का जाप करोगे, आपके जीवन की जितनी भी समस्याएं हैं वो धीरे धीरे करके सब समाप्त हो जाएंगी।
मकर राशि वालों का आज का राशिफल यानी कि 15 नवंबर 2019 दिन शुक्रवार। आपका व्यक्तित्व आज इत्र की तरह महकेगा और सबको आकर्षित करेगा। इस राशि के कुछ लोगों को आज जमीन से जुड़े किसी मुद्दे को लेकर के धन खर्च करना पड़ सकता है। पारिवारिक सदस्य या जीवन साथी तनाव की वजह बन सकते हैं। प्रेम निस्सीम होता है, सभी सीमाओं से परे। आपने ये बातें पहले भी सुनी होगी, लेकिन यह लेकिन आज वह दिन है जब आप अगर चाहें तो यह खुद महसूस कर सकते हैं।
चीज़ों के होने का इंतजार मत कीजिए, बाहर निकलें और नए मौके की तलाश करें। आज जीवन साथी के साथ समय बिताने के लिए आपके पास पर्याप्त समय होगा। आपके प्रेम को देखकर आज आपका प्रेमी गदगद हो जाएगा। आपके और आपके जीवन साथी के बीच विश्वास की कमी रह सकती है, जिससे आज वैवाहिक जीवन में तनाव हो सकता है। मित्रों, स्वास्थ्य के लिहाज से आज का दिन आपका बढ़िया है। धन संपत्ति के मामले में समय अच्छा नहीं है। पारिवारिक जीवन भी बढ़िया नहीं है। प्रेम संबंध और वैवाहिक जीवन के मामले में समय अच्छा है। व्यवसाय आज आपका अच्छा नहीं चलेगा। पढ़ाई लिखाई में मन नहीं लगेगा। नौकरी करने वाले लोगों को कुछ परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। उपाय आपके लिए ये है कि काले ऊनी कंबल का दान करने से, किसी गरीब व्यक्ति को देने से आपके आर्थिक स्थिति में बेहतरी होगी, मजबूती धीरे धीरे आएगी। तो यही थी मकर राशि वालों की आज की राशिफल।
आइए जानते हैं कुंभ राशि के बारे में कुछ विशेष बातें। मित्रों, कुंभ के सामने जो आपको अक्षर दिखाई दे रहा है, जैसे कि गु, गे, गो, सा, सी, सु, से, सो और दा, इन सब में से अगर किसी भी अक्षर से आपका नाम शुरू होता है तो आपकी जो राशि है वो कुंभ हुई। आपके जो राशि स्वामी है वो शनि देवता हुए और आपका जो जीवन रत्न है वो नीलम हुआ। मित्रों, अगर आप कोई रत्न, पत्थर, स्टोन, जेम्स धारण करना चाहते हो तो नीलम नाम का रत्न आप धारण कर सकते हो। लेकिन याद रहे, नीलम एक खतरनाक और चमत्कारिक दोनों रत्न है मित्रों, इसलिए अपनी कुंडली की बिना जांच करवाए हुए इस रत्न को धारण ना करें। नीलम अगर आप धारण करते हो तो इससे क्या फ़ायदा और क्या नुकसान हो सकता है आपको, मैं आपको बता देता हूं। मित्रों, नीलम एक ऐसा रत्न है जो आपको कुछ ही समय में राजा बना सकता है और नीलम एक ऐसा रत्न है अगर आपको सूट नहीं किया तो कुछ ही समय में आपको रंक भी बना सकता है। मित्रों, नीलम धारण करने के बाद व्यक्ति जो है सो दूरदृष्टि प्राप्त कर लेता है, भविष्य में देखने की क्षमता प्राप्त कर लेता है। किसी भी कार्य को करने के लिए कार्य कुशलता उसके पास आ जाती है, क्वालिटी आ जाती है, उसके ज्ञान में वृद्धि हो जाती है, उसको बहुत जल्द प्रसिद्धि की प्राप्ति हो जाती है। लेकिन जिस किसी व्यक्ति को नीलम सूट नहीं किया उसको क्या होगा? शुरुआती लक्षण यह है कि अकारण ही हाथ पांव में दर्द होना शुरू हो जाते हैं, मुंह फूल जाता है, बुद्धि विपरीत हो जाती है, धीरे धीरे संघर्ष बढ़ने लगता है, व्यक्ति अपने ही जिंदगी के संघर्षों में उलझ कर रह जाता है। इसलिए नीलम धारण करने के बाद ये गौर जरूर फरमाएं कि आपको ये सूट कर रहा है अथवा सूट नहीं कर रहा है। मित्रों, जो लोग इस रत्न को धारण करने में सक्षम नहीं है वो लोग इसके बदले में अपने जीवन मंत्र का जाप करेंगे। आपका जीवन मंत्र है ओम शंग शनैश्चराय नमः, ओम शंग शनैश्चराय नमः,
संग जो है यही आपके जीवन का मूलभूत आधार है, यही कुंभ राशि वालों के जीवन का मूलभूत आधार है। मित्रों, इस मंत्र के जाप का नियम यह है कि इस मंत्र का जाप आप शनिवार के दिन से स्टार्ट करोगे और शनिवार के दिन से स्टार्ट ही नहीं करोगे, इस मंत्र का जाप आप रुद्राक्ष के माला पर में करोगे। ये दो शर्त है। आपका नियम है कि शनिवार के दिन सुबह में स्नान वगैरह करके एक आसनी ले लेना है, आसन, एक रुद्राक्ष की माला ले लेनी है, जमीन पर में आसनी बिछा देना है, बैठ जाना है और एक माला शनिवार के दिन जाप कर लेना है। उसके बाद कंटिन्यू रविवार, सोमवार, मंगलवार ऐसे जाप करते चले जाना है। डेली जाप करना है 108 बार। फायदा ये होगा कि आपके जीवन की प्रत्येक समस्याओं का धीरे धीरे करके अंत हो जाएगा।
कुंभ राशि वालों का आज का राशिफल यानी कि 15 नवंबर दिन शुक्रवार 2019। मित्रों, आप में आज चुस्ती फुर्ती देखी जा सकती है। आपका स्वास्थ्य आज पूरी तरह से आपका साथ देगा। जिन लोगों ने किसी अनजान शख्स की सलाह पर कहीं निवेश किया था, आज उन्हें उस निवेश से फायदे होने की पूरी संभावना है। पारिवारिक जिम्मेदारियों का बोझ बढ़ेगा जो आपको तनाव दे सकता है। आपके प्रिय के कड़वे शब्दों के कारण आपका मूड खराब हो सकता है। यह वह दिन है जब आपको अपनी अहम योजनाओं पर रोशनी डालने के लिए खास और बड़े लोगों से मिलना चाहिए। आज जीवन के कई अहम मुद्दों पर आप घर वालों के साथ बैठकर बात कर सकते हैं। आपकी बातें घर वालों को परेशान कर सकती है, लेकिन इन बातों का हल अवश्य निकलेगा। ज़्यादा खर्चे की वजह से जीवन साथी से खटपट हो सकती है। मित्रों, स्वास्थ्य के लिहाज से आज का दिन आपका बढ़िया है। धन संपत्ति के मामले में भी समय अच्छा है। पारिवारिक जीवन आज आपका बढ़िया नहीं रहने वाला है। पारिवारिक जीवन के साथ साथ प्रेम संबंध और वैवाहिक जीवन के मामले में भी समय अच्छा नहीं है। बिजनेस आज आपका बढ़िया जरूर चलेगा। नौकरी करने वाले लोगों के लिए आज का दिन बढ़िया है। पढ़ाई लिखाई में विद्यार्थियों का मन लगेगा। उपाय यह है कि केले की जड़ में या केले के जड़ के पास अगर आप आ, केले के जड़ को अगर आप अपने पास रखते हैं तो इससे आपका पारिवारिक जीवन जो है वो आज अच्छा रहेगा। तो यही थी कुंभ राशि वालों की आज की राशि फल।
आइए जानते हैं कुछ विशेष बातें मीन राशि के बारे में। मित्रों, मीन के सामने जो आपको अक्षर दिखाई दे रहा है जैसे कि दी, दू, थ, झ, य, दे, दो, चा, ची, इनमें से अगर किसी भी अक्षर से आपका नाम शुरू होता है तो आपकी जो राशि है वो मीन हुई। जैसे कि दी से अगर आपका नाम दीपक है तो आपकी राशि मीन हुई। जैसे आपका नाम चौ से चंदन है तो भी आपकी राशि मीन हुई, क्योंकि चौ अक्षर जो है सो मीन का राशि है और चा अक्षर भी मीन का राशि है। इसी प्रकार से इसमें से किस अक्षर पर में और क्या नाम है आपका, आप मुझे जरूर बताएं ताकि मैं याद रख सकूं उस अक्षर से उस नाम को और वीडियो में ले सकूं। मित्रों, आपके जो राशि स्वामी हैं वो बृहस्पति देवता हैं। आपका जीवन रत्न जो है वो पुखराज है। आपका जो भाग्यशाली लकी डे है वो बृहस्पतिवार है और आपका जो लकी कलर है वो पीला है, यानी कि येलो है। मित्रों, अगर आप कोई रत्न, पत्थर, स्टोन, जेम्स, रिंग धारण करना चाहते हो तो पुखराज नाम का एक ऐसा रत्न है जिसको आप धारण कर सकते हो। मित्रों, इस रत्न को धारण करने से क्या फ़ायदा होगा आपको, मैं आपको बता देता हूं। लेकिन हमारे जो भाई बंधु इस रत्न को धारण करने में सक्षम नहीं होंगे, वो लोग पुखराज के बदले में उसका एक छोटा भाई है जिसका नाम है सुनैला, उसको भी धारण कर सकते हैं। मित्रों, हम पहले जान लें कि इस रत्न को धारण करने से क्या फ़ायदा होगा। इस रत्न को धारण करने से फ़ायदा आपका ये होगा कि आपको प्रसिद्धि मिलनी शुरू हो जाएगी, पॉपुलैरिटी मिलना शुरू हो जाएगा, प्रसिद्धि के साथ साथ मान सम्मान मिलना शुरू हो जाएगा। शिक्षा और कैरियर के क्षेत्र में आपको चमत्कारिक लाभ होगा, बहुत जल्दी, बहुत कम समय में बहुत ज़्यादा आगे निकल पाओगे। संतान के क्षेत्र में भी आपको फायदा होगा। अगर संतान से संबंधित कोई समस्या है, संतान को कोई समस्या है तो उसको भी फायदा होगा। विद्या के संबंध में फायदा होगा, धन के संबंध में फायदा होगा, यश, इज्जत, प्रतिष्ठा में सफलता प्राप्त होगी मित्रों। लेकिन जो लोग इस रत्न को धारण करने में सक्षम नहीं है, वो लोग अपने जीवन मंत्र का जाप करेंगे। आपका जीवन मंत्र जो है वो है ओम ब्रिंग बृहस्पतये नमः, ओम ब्रिंग बृहस्पतये नमः। इस मंत्र का आपको दैनिक रोज 108 बार जाप करना है। इस मंत्र को जाप करने से भी आपको प्रसिद्धि की प्राप्ति होगी। आपके जीवन से जितनी भी समस्याएं हैं वो धीरे धीरे करके दूर हो जाएंगी। अगर आपकी विवाह में समस्या आ रही है, देरी हो रही है, तो वो दूर हो जाएगी। विद्या, शिक्षा, धन, दौलत, इज्जत, प्रतिष्ठा प्राप्त करने में समस्या आ रही है तो वो दूर हो जाएगी। अगर संतान से संबंधित कोई परेशानी है तो वो भी दूर हो जाएगी। शर्त यह है कि इस मंत्र का जाप आप बृहस्पतिवार के दिन से स्टार्ट करोगे और दूसरा शर्त यह है कि इस मंत्र का जाप आप रुद्राक्ष की माला पर में करोगे। नियम यह है कि आप बृहस्पतिवार के दिन सुबह में स्नान वगैरह करके एक आसन लेकर के, एक रुद्राक्ष की माला लेकर के बैठ जाओगे, आसनी बिछा करके, और उस पर में मंत्र का जाप स्टार्ट कर दोगे। मित्रों, दैनिक इसी प्रकार से बृहस्पतिवार के बाद शुक्रवार, शनिवार, रविवार, सोमवार, इस प्रकार से आप जाप करते हुए चले जाओगे। जैसे जैसे मंत्र की संख्या बढ़ती जाएगी आपके जीवन से समस्याओं का अंत होता चला जाएगा।
मीन राशि वालों का आज का राशिफल। मीन राशि यानी कि 15 नवंबर 2019 दिन शुक्रवार। आपका बच्चों जैसा भोला स्वभाव फिर सतह पर आ जाएगा और आप शरारती मनोदशा में होंगे। अगर आप छात्र हैं और विदेशों में जाकर पढ़ाई करना चाहते हैं तो घर की आर्थिक तंगी आज आपके माथे पर सिकन ला सकती है। घर पर कोशिश करें कि कोई आपकी वजह से आहत ना हो और परिवार की ज़रूरतों के मुताबिक खुद को ढाले। प्यार मोहब्बत के लिहाज से दिन थोड़ा मुश्किल रहेगा। अगर आपको एक दिन की छुट्टी पर जाना है तो चिंता ना करें, आपकी गैरहाजिरी में सभी काम ठीक से चलते रहेंगे और अगर आप किसी खास वजह से कोई परेशानी खड़ी हो जाए तो आप लौटने पर उसे आसानी से हल कर लेंगे। आज आपको महत्वपूर्ण मामलों पर ध्यान लगाने की ज़रूरत है। आपका जीवन साथी रोजाना की ज़रूरतों को पूरा करने में अपने हाथ पीछे खींच सकता है, जिसके चलते आपका मन उदास होने की संभावना है। उपाय स्वास्थ्य के लिहाज से आज का दिन आपका बढ़िया है। धन संपत्ति के मामले में समय सामान्य रहने वाला है। पारिवारिक जीवन भी सामान्य रहेगा। प्रेम संबंध और वैवाहिक जीवन के मामले में समय आज आपका अच्छा नहीं है। व्यवसाय के मामले में समय बहुत अच्छा, बहुत बढ़िया है। पढ़ाई लिखाई करने में विद्यार्थी को मन लगेगा। अगर कोई रिजल्ट आने वाला है तो वो भी बढ़िया रहेगा और नौकरी करने वाले लोगों के लिए तो कहना ही नहीं, आज का दिन लाजवाब है। उपाय आपके लिए ये है कि अपने इष्ट देव की तांबे की मूर्ति को घर में स्थापित कर उसकी रोजाना पूजा करें। इससे आपके प्रेम संबंधों में जो है सुधार होगा, आपके लिए अच्छा रहेगा। तो यही थी मित्रों मीन राशि वालों की आज की राशिफल। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आई होगी, आपके लिए बेनिफिशियल साबित अवश्य हुई होगी। अगर वाकई कुछ ऐसा है तो आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके इसके बेल आइकन के बटन को दबा दें। एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।